कि है गाइस वेल्म टूब आ न्यू ब्लॉग तो हो चुकी एक नई ब्लॉग की शुरुबात तो आज मैं बनाने वाले हूं काफी मद्यदाती ट्रिंक तो आज मैं बनाऊंगा पीच मोहितो यानि कि आड़ो से हम मोहितो त्यार करने वाल हैं काफी रिफ्रेशिंग है और करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट तो सबसे पहले हम ले लेंगे आड़ो यानि की पीच तो तीन चार आड़ो मैंने लिए हैं और इन आड़ो को हम पैसे कुकर में बॉयल कर लेंगे सिर्फ एक सीटी लगानी है जाता नहीं लगानी है देखिए आड़ो हमारे यह इसको हम केंड़ कर लेंगे हैं अड़ो ठंड हो चुके में अब टाल देखे म Mixi Grinder की जार में यह मज़े का अज्र हमारा मोई तो बनने वाला है चलिए Mixi Grinder में पर ले देखेस हैं ग्राइनो और लेकें अजा I want to και towards it ya i नहीं रहने वाला है तो अब एक ग्लास में लेंगे एक छोटे पीसे नीबू के हलका सा क्रस्ट करके और इसके बाद मैं लूँगा इसमें पोधिने की पत्ते कम खेसाथ और इनको मैं हाथ से ऐसी तोड़ लूँगा छोटे पीसे में अब फिट से में एक दो चम्माच नीब इसमें आइस तो आइस मैंने एक दो लिया है और इसको मैंने कूट लिया है बारिक करके ऐसे आइस डालने के बाद अब मैं डालोंगा इसमें शूगर पाउडर लगबख तीन चार चम्मच छोटे तीन चार चम्मच आप अपनी हिसाब से जाल सकते हैं जितना आपको किया था आडू तो आधा कप मैं डाल रहा हूं इसमें बस तो इसके बाद मैं डालूंगा थंडा पानी बिल्कुल तो यह पूरा नहीं बढ़ेंगे इसको भी तो बड़ से डालेंगे हम और लास्ट में मैं डालूंगा इसमें यह सोडा स्प्रिंकल बॉटर हम जिसको कहते तो यह हमने डाल दिया इसमें बस अब हम चम्मा से मिला देंगे इसको अलका सा और यह तयार हो गया हमारा पीच मोहितो तो आप भी अपने घर पे बनाईए और कमेंट करके ताई कि आपको यह रेसिपी कैसे लगी तो काफी रिफ्रेशिंग और टेस्टी यह डिंक बन लिए